आज आपका परिचय कराते हैं महराष्ट की एक ऐसी ग्राम पंचायत से जिसकी नियोजिन पूर्ण और विकास उन्मुक नीतियों के कारण गाउं में सम्रुधी की लहर दोणने लगी हम बात करें हैं नागपुर जिले के काटोल तहसील की खुरसा पार गाउं पंचायत थी लेकिन विदर्व के बाकी गाउं से भी अधिक खुरसा पार में पाने की समस्या थी पीने के पाने के अभाव से ग्रामिंट परिशान हो रहे थे समस्या इतनी बुरी थी कि राज्य सरकार ने इस ख्षेत्र को डाज जोन में डाल दिया था और यहां तक पानी पहुँचाने के लिए राज्य सरकार को हर साल टैंकर भेजने पड़ते थे जमीन का पानी भी 800 फीट तक नीचे चला गया था गाव में पीने और इस्तमाल करने के पानी की कमी की कारण लोगों को खासकर महिलाओं को काफी परिशानी हो रही थी लेकिन वो कहते हैं ना कि हर रात की सुभह जरूर होती है अगर योग्य नियोजन, साफ नियत और सबसे समन में स्थापत करके काम किया जाए तो बड़ी से बड़ी समस्या को माद दी जा सकती है खुरसापार ग्राम पंचायत इसका जीता चाकता उधारन है महाराश्ट्र सरकार सूखे की समस्या से निपटने के लिए जल योग्चिवार योजना लेकर आई इसी दिशा में चलते हुए खुरसापार ग्राम पंचायत ने भी अपने क्षेतर में ठोस कदम उठाए सबसे पहले वर्ष 2018 से 19 में गाउं के दो तालाबों को कीचड मुद करके गहरा बनाये गया ऐसे ही गाउं में जलापूर्ति करने वाले दो कुओं को और गहरा किया गया इसके साथ ही 18 बंधारे यानि छोटे डैम और 5 किलोमेटर तक नाले से कीचड भी निकाला गया इसी तरह बारिश के पानी को संग्रहित करने के लिए सभी सरकारी मारतों पर रेन वाटर हर्वेस्टिंग प्रणाली भी लगाई गई इस मेहनत का असर भी जल्दी देखने लगा गाउं के नाले और जलापूर्ति करने वाले कुऊं को 20 रिचार्ट शौप करके उनका जलस्तर बढ़ाने में सफलता प्राथ हुई गाउं में जो भू जलस्तर पहले 800 फीट पर था वो अब सुधर कर 300 फीट पर आ गया है चौदवे और पंध्रावे वित्ति आयोग निधी से गाउं में पाने की लाइन बिचाए गए जिससे हर घर तक पानी पहुँच सका इसी उलेख निये काम के कारण ग्राम पंचायत को जिला परिशत से सिल्वर कार्ड मिला और गाउं जलसम्रुध और आरोग जिदाई बन गया गाउं आसियों ने मुझे पूरा सोहिव किया इसलिए घर तक पर ग्राम पंचायत का नाम राज्यस्तर और केंदरस्तर पर गया सब लोगों को मालूम हुआ मैं राज्यस्याशन और केंदरस्याशन का अभारवित करता